नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर ALOK SINGH RATHORE एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करेंगे ofloxacin और Ornidazole जो टैबलेट आती है कॉम्बिनेशन में उसके बारे में। तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जो आपको स्क्रीन पर बेल आइकन दिख रहा है उसको ज़रूर दबा दें, ताकि जो आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, हम बात करेंगे ofloxacin और Ornidazole जो टैबलेट है उसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या होते हैं, उसके क्या-क्या वर्किंग होती है, ये किस तरीके से बॉडी पे काम करती है, और तो और इसके डोजेज वगैरह डॉक्टर कब कब लेने की क्या-क्या सलाह देते हैं। Ofloxacin Ornidazole एक कॉम्बिनेशन की दवाई है। इसका इस्तेमाल बैक्टीरिया और पैरासाइट से होने वाले जो इन्फेक्शन है उसके इलाज करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इसका उपयोग जो इन्फेक्शन हो जाता है इंटेस्टाइन में, यानी कि जो इंटेस्टाइन इन्फेक्शन होता है उसके दौरान भी डॉक्टर करने की सलाह देते हैं। अगर इसके कंपोजिशन की बात करें तो ofloxacin Ornidazole टैबलेट 200 mg और 500 mg दोनों प्रकार से मार्केट में या मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से उपलब्ध हो सकती हैं। Ofloxacin और Ornidazole एक तरीके की दो एंटीबायोटिक्स का कॉम्बिनेशन होता है। Ofloxacin और Ornidazole जो टैबलेट है उसके मैकेनिज्म की बात करें कि किस तरीके से बॉडी के अंदर जाने के बाद ये किस तरीके से मैकेनिज्म होती है इस टैबलेट की। ofloxoz टैबलेट जो ofloxacin होता है वो बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है उसको तोड़कर आगे बढ़ने से रोक देता है, और Ornidazole ड्रग वो जो इन्फेक्शन के लिए बैक्टीरिया और जो पैरासाइट जिम्मेदार होते हैं उनके डीएनए को तोड़कर मार देता है ताकि ये आगे डेवलप ना हो सके। अब दोस्तों बात करते हैं जो ofloxoz टैबलेट आती है उसके डोजेस के बारे में। तो जनरली जो डॉक्टर इसको लेने की सलाह देते हैं वो खाना खाने के बाद आप सुबह शाम इसको ले सकते हैं, और इसको लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह परामर्श के बाद ही इस ofloxoz टैबलेट का आगे उपयोग करिए। अगर ofloxoz टैबलेट के यूजेस की बात करें तो जनरली इनका उपयोग डॉक्टर तब करने की सलाह देते हैं जब बॉडी के अंदर diarrhoea हो गया हो, पतले पतले दस्त आने लग गए हों, या फिर आपको किसी प्रकार की पेट में गर्मी हो गई हो, आपके peptic ulcer हो गए हों, इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन फैल गया हो, या दस्त बहुत ज़्यादा हो गए हों, या दस्त बहुत ज़्यादा पतले आने लग गए हों, तब डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हैं। अगर इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में पता करें तो जनरली इसके साइड इफ़ेक्ट जो देखे गए हैं वो हैं आपको बेचैनी होना, नींद ना आना, जलन होना, हाथ पैरों में दर्द होना। अगर आपको ऐसा कुछ होता है तो तुरंत प्रभाव से इस टैबलेट का उपयोग करना रोक दीजिए और एक बार डॉक्टर की सलाह परामर्श के बाद ही इस टैबलेट का आगे उपयोग करना कंटिन्यू रखिए। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.